इस वीडियो में हम देखेंगे isolated footing of a column और pedestal के बारे हमाँ तो ये देखो किसी एक single column की जो footing होती है उसे बोलते है isolated footing जो किसी एक column के लिए होती है खाली तो अभी तक हम books में diagram देखते थे अब देखो practically किस तरीका दिखाई देता है नीचे से वर्टिकल हो रखा है कुछ फिर ये टेपर हो रखा है column के ये जो उपर जो आपको दिखाई दे रहा है नहीं column नहीं है pedestal है pedestal के bottom तो taper कर रखा है जो pedestal का cross section होता है वो column के cross section से थोड़ा ज्यादा होता है इस pedestal के उपर column आएगा ठीक है अब क्या है ये लोड डिस्यूशन का क्या pattern है column से लोड जाएगा pedestal के उपर और pedestal से जाएगा लोड इस फुटिंग के उपर फुटिंग से सीधा जमीन के अंदर तो यहां से दिखाई दे रहा है हमें ये column का सरीया है जो उपर निकल रहा है प्रडेस्ट्रिल से अंदर ही रह गया ये cover हो गया पूरा प्रडेस्ट्रल बन चुका है प्रडेस्ट्रल का cross section ज्यादा होता है ये जो उपर से हम देख रहे थे ये cross section था